लोग ये कहते हैं कि FoodSeftyDepartment कार्रवाई करता है, मगर जिस भी होटल में जाता है वहाँ से कुछ पैसे उठाते हैं, जो अधिकारी होते हैं होते हैं वो पैसे उठाते हैं और उसके बाद में उस कार्रवाई को रफा दफा कर दिया जाता
आमजन कुछ भी कह सकता है, लेकिन हमारे आंकड़े कुछ और कहते हैं। हमारी कार्रवाइयों से हमने फरवरी से अब तक लगभग पाँच करोड़ की पेनल्टी इन लोगों पे लगवाई है।
है। लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है।
जहाँ तक हमें सूचना मिली है कि बाहर से जो नकली घी, घी, पनीर, मावा आ रहा था वो काफ़ी हद तक कम हुआ है। जो चोरी छुपे ला रहे हैं हम उन्हें लगातार तलाश रहे हैं। जो लाएंगे हम उन्हें पकड़ेंगे, उनके खिलाफ पेनल्टी करवाएंगे।
किसी रेस्टोरेंट पर खाना खाने गए, किसी तरह की खामियां उसे वहाँ पर पाई जाती है।
वो वन एट वन के द्वारा हमें कॉल करके कर सकता है, कलेक्टर साहब के यहाँ शिकायत कर सकता है, वो सी एम एच ओ office में शिकायत कर सकता है।
आपने नकली चीज़ें वहाँ पर पकड़ी, पुराना खाना, सड़ा गला खाना पकड़ा।
उसको हम नष्ट कराते हैं, उसके सैंपल्स लेते हैं, सैंपल्स लेकर के लेबोरेटरी में भेज के जाहिर है कि रिपोर्ट तो उनके विरुद्ध ही आएगी, तो पेनल्टी भी होती है, उनको सजाएं भी होती है।
जी।
ये सारी चीज़ें हम साथ साथ कर रहे हैं। राजस्थान में बहुत बेहतर काम हो रहा है और इंडिया में हम नंबर वन हैं।
लोगों के स्वास्थ्य के साथ जो खिलवाड़ करने वाले ठेकेदार है उनके विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए अभी कितना तैयार है?
लगातार हमारी कार्रवाइयाँ चल रही है। कल भी हमने ऐसे साढ़े सात हज़ार लीटर तेल पकड़ा है। जो गलत करने वाले हैं तो बीस पच्चीस परसेंट हैं, लेकिन उनको हम पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। सर, आजकल जिस तरह से मिलावट होती है तो अंदाज़ा लगा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपके पास तो इक्विपमेंट्स होते हैं, हम लोग कैसे पता करें?
कि तू पैक करके रख लेना, मैं आऊँगा तो मेरी गाड़ी में रखा देना। वो गाड़ी में रखवा देता है, आप खुश होकर घर आ जाते हैं ना आपने चेक किया। गाड़ी में हमारे पेट्रोल की जगह अगर डीजल चला जाए तो दिक्कत हो जाए। अब बाहर खाएंगे तो हमारी ओल्ड सेइंग्स है, जैसा खाए अन्न वैसा होए मन।
जी।
वो आपको सब चीज़ें ब्यूटीफाई करके दे दिया, वो उसकी ग्रेवी कब की है। प्याज इतना ज़्यादा कंटेमिनस होता है कि अगर उसे पंद्रह मिनट से पहले अगर काट के रख देते हैं तो वो जहर हो जाता है। टेस्ट में वो कड़वा लग रहा है फिर भी आप खा रहे हैं, आप उससे पूछ नहीं रहे हैं कि कब काटा है आपने। आज स्थिति है कि पाँच में से एक आदमी को कैंसर हो गया है। ध्यान आप स्वयं नहीं रखेंगे, कोसेंगे आप सरकार को, गालियाँ देंगे आप FoodSeftyDepartment को। अगर आप टेस्ट करेंगे तो आपको वही पता लगेगा कि ये बासी है क्या, और उससे कहो देखो गलत हुआ तो मैं आगे शिकायत कर दूंगी या कर दूंगा।
घर पे लाया, थोड़ा सा गर्म पानी में मिलाया और वो आपके लिए रेडी है।
उसको प्रिजर्व करने के लिए केमिकल्स वगैरह प्रिजर्वेटिव्स मिलाए ही जाते हैं। तो वो अल्टीमेटली आपको इस सेहत को यदि आप रेगुलर यूज करते हैं तो आपको नुकसान होगा ही।
इस वक्त देश भर में त्योहारों का मौसम आ चुका है। त्योहार यानी कि मिठाइयाँ, यानी कि बहुत सारी हमारी फेवरेट चीज़ें, क्योंकि भारत की संस्कृति तो आप सभी जानते और पहचानते हैं, त्योहारों का देश है और त्योहारों का समय जैसे ही आता है वैसे ही मिठाइयों की जो खुशबू है वो बाज़ारों में फैलने लगती है।
मगर वर्तमान दौर की यदि बात करें तो आप देखिए कि मिठाइयों में तरह-तरह की मिलावट की खबरें लगातार सामने आने लगी है, जिसके बाद से प्योरिटी पर जो है बड़े सवाल खड़े होने लगे हैं। इसके साथ ही एक डर, एक खौफ भी आम जनता में बैठ गया है कि हमें कौन सी चीज़ खरीदनी चाहिए या कौन सी नहीं, क्योंकि नकली और असली का पता लगा पाना बेहद ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। मगर राजस्थान में आप देखिए कि FoodSeftyDepartment लगातार कार्रवाइयाँ कर रहा है और इस तरह की जो धरपकड़ है, फिर चाहे वो कोई रेस्टोरेंट हो, कैफ़े हो या फिर कोई ढाबा हो या फिर कई तरह की जो दुकानें हैं वो हो, वहाँ पर लगातार कार्रवाइयाँ जारी है। नकली घी, नकली तेल, नकली पनीर, नकली मिठाइयाँ, मिलावट वाली चीज़ें लगातार पकड़ी जा रही है। आज इसी पर बातचीत करेंगे Rajasthan Food Safety Department के अतिरिक्त आयुक्त Pankaj Ojha जी हमारे साथ है। पंकज जी, त्योहारों का सीजन है, मिलावट की लगातार खबरें आती रही है और अब अंदाजा है कि ये ख-, जो चीज़ें हैं वो और भी ज़्यादा बढ़ेगी, कैसे क्या कार्रवाई करेंगे?
चीज़ें बिल्कुल नहीं बढ़ेगी, हम आपको आश्वस्त करते हैं, क्योंकि हम लगातार कार्रवाई सभी चीज़ों पे कर रहे हैं, चाहे वो मिठाइयाँ हों, मावा हो, पनीर हो, तेल हो, घी हो, मसाले हों या पैक्ड दूसरे आइटम्स हों।
जी।
आप देख भी रहे हैं, इसमें कतई कोई कमी नहीं आएगी। और अभी हम हमारे जो सैम्पलिंग है, जांच है, छापेमारी है, इसमें और तेज़ी लाने वाले हैं।
हम्म।
और जहाँ तक हमें सूचना मिली है कि बाहर से जो नकली घी घी, पनीर, मावा आ रहा था, वो काफ़ी हद तक कम हुआ है।
हम्म।
और जो चोरी छुपे ला रहे हैं, हम उन्हें लगातार तलाश रहे हैं।
हम्म।
जो लाएंगे हम उन्हें पकड़ेंगे, उनके खिलाफ पेनल्टी करवाएंगे, उनके खिलाफ सख्त से सज़ा, सख्त सज़ा करवाएंगे।
लेकिन पंकज जी, आप देखिए ना कि ये जो पैरामीटर है वो तय नहीं हो पा रहा है। अभी हाल ही में आपने शाह, हरियाणा से जो नकली पनीर आ रहा था वो आपने पकड़ा था शाहपुरा के आसपास, मगर इस तरीके से राजस्थान के बाहर से कई हिस्सों से ये चीज़ें राजस्थान में आ रही है, लोगों को बेची जा रही है, लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। FoodSeftyDepartment अपना काम कर रहा है, मगर किस हद तक?
जो भी हमारा बेस्ट से बेस्ट हो सकता है हम उसे करने की कोशिश कर रहे हैं। पनीर ही नहीं, बाहर से आने वाला जो घी था, जो अधिकतर हरियाणा और गुजरात से आ रहा था, उसकी भी बहुत बड़ी बड़ी खेप हमने पकड़ी है।
जी। हम्म।
इन्होंने जो नए तरीके ईजाद किए थे वो वो भी हमने पकड़े हैं कि ट्रेवल से ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं या और तरह से ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं।
हम्म।
तो हमने ट्रेवल्स में भी जो घी आया था नकली, उसको भी हमने सीज़ किया है। इस तरह से हम लगातार कार्रवाई कर रहे हैं और लगातार हमारे पास सूचनाएं आ रही है।
हम्म।
उन सूचनाओं से हम पहले से प्रोएक्टिव होकर के उच्चारित उच्चाधिकारी जो हमारे हैं, उनके निर्देशन में, उनके ध्यान में लाके कार्रवाई कर रहे हैं। सरकार इसको लगातार मॉनिटर कर रही है और शासन का जो सर्वोच्च स्तर है, माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं इसको मॉनिटर करते हैं।
जी।
हम सारी सूचनाएं लगातार उन्हें भेजते हैं, उन्हें जो डायरेक्शन मिलते हैं हम उनको पूरा करते हैं।
जी। आ, पंकज जी, मान लीजिए जो कि हमारी जनता है प्रदेश की, उन्हें आ, इस चीज़ को लेकर के कभी कोई शिकायत करनी हो, आप तक बात पहुंचानी हो, मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी रेस्टोरेंट पर खाना खाने गया है, किसी तरह की खामियां उसे वहाँ पर पाई जाती है, FoodSeftyDepartment तक पहुँचने के लिए उस व्यक्ति को क्या करना चाहिए?
वो वन एट वन के द्वारा हमें कॉल करके कर सकता है, कलेक्टर साहब के यहाँ शिकायत कर सकता है, वो सी एम एच ओ ऑफिस में शिकायत कर सकता है।
हम्म।
और हमारा जो व्हाट्सअप नंबर है nine four six two eight one double nine double nine, उस पर भी वो शिकायत कर सकते हैं।
हम्म। हम्म, जी, आपने हाल ही में जयपुर में भी बड़ी कार्रवाई की। जयपुर के जो बड़े मॉल है, डी मार्ट मॉल को आप ले लीजिए, बड़ी तादाद में नकली घी सरस ब्रांड का आपने पकड़ा है, जो कि एक नामी गिरामी ब्रांड है। इसके अलावा कई होटल्स जयपुर की जिसमें हाईवे किंग और इस तरह की शामिल थी। आपने नकली चीज़ें वहाँ पर पकड़ी, पुराना खाना, सड़ा गला खाना पकड़ा, तब क्या कार्रवाई करी थी उनके खिलाफ?
जो सड़ा गला हमें प्राइमा फेसाई पता लगता है उसको हम नष्ट कराते हैं, उसके सैंपल्स लेते हैं, सैंपल्स लेकर के लेबोरेटरी में भेज के जाहिर है कि रिपोर्ट तो उनके विरुद्ध ही आएगी, तो पेनल्टी भी होती है, उनको सजाएं भी होती है, ये सारी चीज़ें हम साथ साथ कर रहे हैं।
जी। लेकिन पंकज जी, इसके साथ ही जो आम जनता है, क्योंकि अगर आप सोशल मीडिया देखेंगे उस पर इस तरह के सवाल जो है वो भरे पड़े हैं। लोग ये कहते हैं कि FoodSeftyDepartment कार्रवाई करता है, मगर जिस भी होटल में जाता है वहाँ से कुछ पैसे उठाते हैं, जो अधिकारी होते हैं होते हैं वो पैसे उठाते हैं और उसके बाद में उस कार्रवाई को रफा दफा कर दिया जाता है।
आम जन कुछ भी कह सकता है, लेकिन हमारे आंकड़े कुछ और कहते हैं। हमारी कार्रवाइयों से हमने फरवरी से अब तक लगभग पाँच करोड़ की पेनल्टी इन लोगों पे लगवाई है।
जी।
ढेर सारे केसेज हुए हैं और हमने अट्ठाईस हज़ार दो सौ तिरानवे फूड लाइसेंस जारी किए हैं और दो लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ चौवालीस ग्राम ऐसी चीज़ें हमने सीज़ की है। और आपकी इस बात का ये भी जवाब दूंगा, जो दर्शक देखें जो ऐसी बातें करते हैं उन्हें इस बात पे गर्व होगा कि हमारे यहाँ केवल अट्ठानवे FoodSefty ऑफिसर्स हैं और तमिलनाडु और यूपी में पाँच सौ है, लेकिन हमने उन अट्ठानवे के साथ भी दो सौ चौरासी परसेंट टारगेट अचीव करके सैंपलिंग का राजस्थान देश में नंबर वन है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
ऐसी कोई शिकायतें हमारे पास नहीं है। यदि हमारे पास ऐसी कोई आती है शिकायतें तो हम काम करते हैं, लेकिन फ़िलहाल हमारे पास ऐसी कोई शिकायतें नहीं आ रही हैं, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी का अभियान है, वो स्वयं मॉनिटर करते हैं, ए सी एस मॉनिटर करती हैं, सी एस देखते हैं, कमिश्नर सर खुद हर एक्टिविटीज़ को देखते हैं।
हम्म।
तो ऐसी शिकायतें फ़िलहाल हमारे पास नहीं है। बाकी लोग कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन हमारे आंकड़े ये बताते हैं कि राजस्थान में बहुत बेहतर काम हो रहा है और इंडिया में हम नंबर वन हैं।
जी, इस बात में कोई दो राय नहीं है कि FoodSeftyDepartment Rajasthan में इस वक्त काफ़ी बेहतरीन और सराहनीय काम भी कर रहा है। मेरा अंतिम क्वेश्चन आपसे रहेगा, क्योंकि राखी आने वाली है और राखी के बाद से त्योहारों का जो सिलसिला है वो राजस्थान में शुरू होने वाला है। FoodSeftyDepartment ऐसे जो लोगों के स्वास्थ्य के साथ जो खिलवाड़ करने वाले ठेकेदार है उनके विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए अभी कितना तैयार है?
लगातार हमारी कार्रवाइयाँ चल रही है। कल भी हमने ऐसे साढ़े सात हज़ार लीटर तेल पकड़ा है। कुछ दिनों पहले हमारे जॉइंट कमिश्नर हैं, उन्होंने भी बाहर जा कर के पकड़ा था, यहाँ पर भी चल रही है। हमारा मकसद ये है कि सभी को एक ही कटघरे में नहीं लाना है हमको।
जी।
हमारे बहुत अच्छे व्यापारी हैं, बहुत अच्छा काम करने वाले हैं, जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो हम चाहते हैं उनका व्यापार बढ़े, उनको और प्रतिष्ठा की नज़र से देखा जाए।
हम्म। हम्म।
जो गलत करने वाले हैं तो 20-25% हैं, उनको हम पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
जी।
साथ ही हमारा ये भी दायित्व है कि जो अच्छा काम कर रहे हैं उनकी सेल बढ़े, वो उन लोगों का सिस्टम में विश्वास बने और जो इस तरह के मिलावटखोर हैं, नकली चीज़ें बना रहे हैं, उनको सज़ा मिले। हाँ, इसके साथ साथ हमारा ये भी दायित्व है कि हम जनता को जागरूक करें, क्या खाएं, कैसे खाएं, कैसे खाएं, चीज़ों को कैसे आप चेक करें कि ये सही है, ख़राब है, वो भी हम लगातार करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। जी। हम्म।
हमने अभी पिछले दिनों होटल एसोसिएशन जो सारी हैं उनका फेडरेशन को बुलाया, सारे जयपुर के बड़े होटल रेस्टोरेंट ऑनर्स और दूसरे एसोसिएशन उसमें शामिल हुई और दूसरे एसोसिएशन के पदाधिकारी शामिल हुए।
हम्म।
हमने उनको एक्ट के बारे में बताया, क्या-क्या वो सुधार कर सकते हैं, इससे क्या-क्या परिवर्तन होगा, वो सारा उन्हें बताया, पूरी ट्रेनिंग दी। इसका प्रभाव ये है कि और दूसरी जो एसोसिएशन है मालिक, जैसे कैटरिंग एसोसिएशन है और भी है, उनका ये कहना है कि हम भी ऐसी करेंगे और आप लोग हमें ट्रेन करिए, फिर हमारे ट्रेनर्स औरों को ट्रेन करेंगे।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये सारा काम हम तीनों चारों काम हम एक साथ कर रहे हैं।
जी। आ, आपने अभी एक चीज़ कही कि आम जनता को जागरूक होने की ज़्यादा आवश्यकता है, आ, कोई भी चीज़ खरीदने से पहले चेक करें कि असली है या नकली है, मगर आजकल जिस तरह से मिलावट होती है तो अंदाज़ा लगा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपके पास तो इक्विपमेंट्स होते हैं, हम लोग कैसे पता करें?
आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया, मैं चाहता भी था कि आप ये सवाल पूछें कि हम कैसे चेक करें।
जी।
पहले तो यह है कि हम थोड़ा सा एक पीढ़ी पीछे जाएं तो हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, माता पिता और हमारे दादा या जो भी रिश्तेदार हुआ करते थे पहले, पाँच सात दस दुकानों पर जाके चेक करते थे, वो टेस्ट करते थे, हाथ में लेकर के देखते थे, वो चक्कर देखते थे, वो सूंघ कर देखते थे, उस दुकानदार से पूछते थे तू कहाँ से लाया है, कितना पुराना है, इसकी क्वालिटी क्या है, ये गेहूं भी अगर ख़रीदें तो फार्मी है, देसी है, अंग्रेजी है, कल्याण सोना है, क्या है।
जी। हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
अब हम ऐसा कुछ नहीं करते, हम ऑफिस से भागे भागे दुकानदार के पास जाते हैं या उसे व्हाट्सअप करते हैं कि तू पैक करके रख लेना, मैं आऊँगा तो मेरी गाड़ी में रखा देना।
जी।
वो गाड़ी में रखवा देता है, आप खुश होकर घर आ जाते हैं।
हम्म।
ना आपने चेक किया, ना हमने आपने टेस्ट किया, ना उसे सूंघ के देखा, ना हाथ में लेकर के देखा।
हम्म।
अब जो आपके पास आ गया, अब वो आप गेहूँ कौन सी क्वालिटी का लाए हैं, आटा कौन सी क्वालिटी का है, अगर पैक्ड अचार लाए हैं तो वो उसकी क्वालिटी ठीक है कि नहीं, उसमें प्रिजर्वेटिव्स क्या हैं, मसाले आप लाए हैं तो कहाँ पिसे पीसे गए हैं, इसमें डंठल है कि कोई और मिलावट है। इसी तरह से घी तेल है, आप कौन सी क्वालिटी का ले आए हैं, वो टेस्ट ट्रस्टेड है कि नहीं, क्योंकि ये चीज़ें आपके शरीर में जा कर के बड़ी दिक्कतें पैदा करने वाली हैं।
हम्म।
तो अगर हम अपने गाड़ी की सर्विस कराते हैं तब पूरा ध्यान रखते हैं।
हम्म।
हम गाड़ी में हमारे पेट्रोल की जगह अगर डीजल चला जाए तो दिक्कत हो जाए, हम कोशिश करते हैं अच्छे पेट्रोल पंप से हमारी गाड़ी में तेल डलवाएं। लेकिन ये जो अनमोल करोड़ों अरबों रुपए की गाड़ी है, इसमें शरीर में जो जाएगा और जो आपको प्राणदायी शक्ति देगा, उसमें जो आप यूज कर रहे हैं, क्या उसके लिए हम थोड़ा सा पाँच दस पंद्रह मिनट नहीं लगा सकते? हम सूखे मसाले ला के हमारे सामने नहीं पिसवा सकते? अच्छे ब्रांड का गेहूँ लेकर के क्या हमारे सामने पिसवा नहीं सकते? अब तो कोल्ड प्रेस चक्कियाँ आ गई हैं जो आपके सामने पीस सकती हैं।
हम्म।
मल्टीग्रेन आटा या चीज़ें लेकर के आप अपने सामने पिसवा सकते हैं। आप देखिए आप कितने हेल्थी रहेंगे, आपका जो मेडिकल का बजट है वो कम हो जाएगा, आप ज़्यादा स्वस्थ महसूस। हमने बहुत ज़्यादा बाहर खाना शुरू कर दिया है।
हम्म।
अब बाहर खाएंगे तो हमारे ओल्ड सेइंग्स है, जैसा खाए अन्न वैसा होए मन, पहला सुख निरोगी काया।
जी। निरोगी का।
अब वहाँ जो लोग हैं वो कमाने के लिए बैठे हैं, वो आपको सब चीज़ें ब्यूटीफाई करके दे दिया, वो उसकी ग्रेवी कब की है, अंदर किचन में जो दाल सब्जियाँ उसने बनाई हैं, उसने बना करके उसे ढका है या नहीं, जो सलाद आप खा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अब प्याज इतना ज़्यादा कंटेमिनस होता है कि अगर उसे पंद्रह मिनट से पहले अगर काट के रख देते हैं तो वो जहर हो जाता है। अब वो सुबह से काट के रख दी गई हैं, आप उसे खा रहे हैं, टेस्ट में वो कड़वा लग रहा है फिर भी आप खा रहे हैं, आप उससे पूछ नहीं रहे हैं कि कब काटा है आपने, जबकि आप उसका ढाई सौ तीन सौ रुपये सलाद का अलग से पैसा दे करके आ रहे हैं।
हम्म। खा रहे हैं। हम्म। हम्म।
पानी वो कौन सा दे रहा है जो आपको मिनरल वाटर कह के दे रहा है, वो मिनरल वाटर की जो ब्रांड की बोतल है वो कहाँ पैक की गई है, कैसी है, उससे तो आप उससे आर ओ वाटर ले लें वो अच्छा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिस बटर में वो खाना आपको तैयार करके दे रहा है, क्या वो दूध का बटर है या वनस्पति तेलों पाम ऑयल से बना हुआ बटर है?
हम्म।
अगर आप ये सब नहीं करेंगे तो आपकी तबीयत ख़राब होगी, आपके रोग होंगे।
हम्म।
आज स्थिति है कि पाँच में से एक आदमी को कैंसर हो गया है।
जी।
ध्यान आप स्वयं नहीं रखेंगे, कोसेंगे आप सरकार को, गालियाँ देंगे आप FoodSeftyDepartment को।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये आपकी, मेरी और हमारे जो बच्चे हैं सबकी जिम्मेदारी है। जोमेटो स्विगी आ गए हैं, पैक्ड फूड आ गया है। अब आजकल एक नया ट्रेंड आप देखेंगे, बच्चे जो पीजी में, हॉस्टल्स में, फ्लैट्स में रह रहे हैं और रात को दस ग्यारह बारह बजे ऑर्डर करना शुरू करते हैं खाने का।
हम्म। बिल्कुल।
हमारे यहाँ तो ये सूर्यास्त के बाद खाना नहीं खाने की परंपरा थी। अब वो जिससे वो आ रहा है पैक होके, दिन भर में उसने कब बनाया था, कब से रखा हुआ है, बासी है, सड़ गया है, उसको उसने छोंक लगाया, पैक किया, चावल जो हार्ड हो गए हैं और आप रात को बारह एक बजे उसे खा रहे हैं, तो आप खुद सोच सकते हैं आपकी क्या हालत होगी।
हम्म।
अब इस सब के लिए सरकार या हमारा विभाग या कोई और कैसे जिम्मेदार हो सकता है?
बिल्कुल। बिल्कुल पंकज जी, आपकी बात बिल्कुल सही है कि हमारा लाइफस्टाइल ऐसा बन गया है या अभी जो हमारी जो यूथ है, अभी का जो जनरेशन है, बाहर से ज़्यादा खाना खा रहा है। आपने सही कहा कि हम सूखे मसाले लाकर पिसवा सकते हैं, आटे के लिए हम गेहूं लाकर पिसवा सकते हैं, मगर उन पैक्ड फूड फूड्स का क्या करें? घी ले लीजिए, तेल ले लीजिए, बहुत मुश्किल है इसको पहचान पाना। और हम जैसे लोग जो कि अभी आ रहे हैं या यूथ कह लीजिए, मेरे जैसे लोग, उनके लिए बहुत मुश्किल है इस तरह की चीज़ों को जस्टिफाई कर पाना कि क्या ये वाकई में असली है नकली है। सरस ब्रांड का घी आपने पकड़ा, नामी गिरामी ब्रांड है, कोई उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है अगर आप ब्रांड की बात कर रहे हैं तो, पर उसके बाद में भी उसकी बड़ी तादाद में नकली खेप उसकी पकड़ी गई।
इसमें हमें कुछ सावधानियां रखनी पड़ेगी।
हम्म।
जब हम लें तो उसकी पैकिंग देखें कि पैकिंग उसकी प्राइमा फेसी आप देखें कि ये नकली तो नहीं है, पैकिंग देख करके पता लग जाएगा।
हम्म। हम्म।
बार स्कैनर है या कोड है, उसको आप स्कैन करेंगे तो उस कंपनी की पूरी डिटेल आ जाएगी।
हम्म।
तो आप उसका देख देख सकते हैं कि बैच नंबर क्या है, उस डब्बे की सीरीज़ क्या है, एक्सपायरी डेट क्या है, मैन्युफैक्चरिंग क्या है।
हम्म।
लूज आइटम्स अगर आप ले रहे हैं तो हाथ में लेकर के देखें, रब करके देखें, सूंघ के देखें। मिठाइयाँ जैसे आप ख़रीदने गए, हम मिठाई की दुकान पर जा कर के कहते हैं आधा किलो ये दे दो, एक किलो ये दे दो, पौन किलो ये दे दो, ये करके हम ले आते हैं। हम उसे ये क्यों नहीं कहते हैं कि ज़रा टेस्ट करवाइए। अगर आप टेस्ट करेंगे तो आपको वही पता लगेगा कि ये बासी है क्या, ये सख्त हो गया है, इसमें चीनी ज़्यादा है, इसमें बदबू आ रही है। ये चीज़ें आप वही तय कर सकते हैं। लेकिन आप पैक करके ले आए, घर जाके आपने खोला, ढेर सारी समस्याएं हुई, फिर आप उसके पास जाएंगे, वो बदलेगा नहीं, आपके आपस में लड़ाई होगी। फिर आप अगर कोई बहुत ज़्यादा एक्टिव है आप कंज्यूमर कोर्ट में जाएंगे। दूसरा, हम बिल नहीं लेते।
हम्म।
अगर हम बिल नहीं लेंगे तो हम कंज्यूमर कोर्ट में भी नहीं जा सकते। तो हम जब भी जाएं, देखें, बैच नंबर देखें, उसके एक्सपायरी देखें, टेस्ट करें, उससे पूछें तुमने कब बनाया है, कब लाए थे, कितना बनाया है, और उसे कहो देखो गलत हुआ तो मैं आगे शिकायत कर दूंगी या कर दूंगा। तो वो थोड़ा सा जिम्मेदारी से आपको सामान देगा, अन्यथा वो अपना पुराना या ऐसा स्टॉक निकालने की कोशिश करेगा तो अल्टीमेटली वो आपके लिए नुकसानदायक होगा। तो थोड़ी सी सावधानी तो रखनी पड़ेगी।
एक पंकज जी, अभी यूथ में एक पैक्ड फूड का प्रचलन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। पैक्ड फूड जो कि प्रिजर्वेटिव्स जिसमें मिलाए जाते हैं, घर पे लाया, थोड़ा सा गर्म पानी में मिलाया और वो आपके लिए रेडी है।
तो उसमें जिस तरह के, हालांकि दावा ये किया जाता है बड़े-बड़े जो ब्रांड्स हैं वो भी इन चीज़ों को बढ़ावा दे रहे हैं, उसमें कई तरह के प्रिजर्वेटिव्स काम में लिए जाते हैं जो कि आपकी सेहत के लिए बेहद नुकसानदायक हो सकते हैं। क्या ये खाना सही है हमारे लिए?
पैक्ड फूड हमारे लिए दैनिक उपभोग के लिए नहीं है, पहली बात तो हम ये समझें। लेकिन हम भारतीय ये भूल जाते हैं कि आखिर बना किस लिए था। ये तो तब है कि आप घर पर खाना नहीं खा पाए, घर से खाना ले के नहीं आ पाए, कोई इमरजेंसी हो गई और अब आपको बाहर क्या करूं मैं कि मुझे खाना तो खाना ही पड़ेगा, तो आप पैक्ड फूड लेंगे। लेकिन हर आदमी को ये मानना चाहिए कि चाहे वो अचार हों, चाहे मसाले हों, चाहे दूसरी चीज़ें हों, या दूध का टेट्रा पैक ही क्यों ना हो, उसको प्रिजर्व करने के लिए केमिकल्स वगैरह प्रिजर्वेटिव्स मिलाए ही जाते हैं। तो वो अल्टीमेटली आपको इस सेहत को यदि आप रेगुलर यूज करते हैं तो आपको नुकसान होगा ही।
जी। तो देखिए, Rajasthan Food Safety Department के अतिरिक्त आयुक्त Pankaj Ojha को आपने सुना। वाकई में खाना हमारी सेहत के लिए बेहद ज़रूरी है, मगर जब इसी खाने में इस तरह की मिलावट सामने आती है तो एक बड़ी समस्या बन जाता है। फूड पॉइजनिंग जैसी बीमारियां तो फिर भी छोटी मोटी है, मगर आजकल गंदा खाना खाने की वजह से कैंसर जैसी बीमारियां दस्तक देने लगी है। जैसा कि पंकज जी ने बताया, आजकल हर पाँच में से एक जने को इस तरह की समस्या सामने आने लगी है। तो आप भी जब भी बाजार जाएं, अपने घर के लिए कुछ राशन पानी खरीदें तो बहुत ज़्यादा सोच समझ कर और जांच परख कर ही खरीदें। Rajasthan Food Safety Department तो अपना काम कर रहा है, सरकार भी पूरी कोशिश कर रही है, मगर इसके साथ ही एक जिम्मेवार नागरिक होने के ज़रिए होने के नाते ये हमारी भी जिम्मेवारी बनती है कि हम भी अपना फ़र्ज़ निभाएं और हर एक चीज़ को देखकर, परख कर और सोच समझ कर खरीदें, ताकि हमारे और हमारे परिवार के स्वास्थ्य के साथ, उनकी जान के साथ किसी तरह की कोई लापरवाही ना हो। तो आप भी इस तरह की बेवकूफ़ी में ना फंसें और कोशिश करें कि जहाँ से जो भी चीज़ खरीदें बहुत ज़्यादा देखकर, उसे परख कर, जांच कर और उसके बाद ही खरीदें। और यदि फिर भी किसी तरह की कोई समस्या पाई जाती है तो FoodSeftyDepartment तक पहुंचने की कोशिश ज़रूर करें। फिलहाल के लिए इतना ही। मैं आपके साथ इशिका जैन, वीडियो जर्नलिस्ट दीपक कुमार शर्मा के साथ Punjab Kesari rajasthan.